अभी ये भी जो है, ये pollination ना होने से ही इस इसी, इसके जो है, ये फ्लावर जल रहे हैं। अब ये कोई रोग है, समस्या ऐसा नहीं है, लेकिन इसके लिए उपाय क्या किया जा सकता है? अभी इसके लिए सबसे बेहतरीन उपाय किया जाता है कि सबसे पहले कि आपके खेत में जगह जगह पे थोड़े पानी के अच्छे पानी के जो क्या बोलते हैं, पानी के सोर्स, यानी कटे हुए कैन हो या छोटे मोटे कट, काटी हुई बोतल हो, इसमें पानी भर के रखिए, जहाँ पे थोड़ा बहुत छाव हो, और वहाँ पे उसके यहाँ पे गुड़ का पानी भी बगल में रखिए। ऐसे पाँच लीटर पानी में दो से ढाई लीटर गुड़ डाल के एक गाढ़ा सॉल्यूशन बना के उसको जगह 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 पे रखिए अच्छा पानी और गुड़ का पानी। ये जब गुड़ का पानी के लिए ये मधुमक्खियाँ अट्रैक्ट होती है तो ये मधुमक्खियाँ अट्रैक्ट होके वहाँ से pollination का काम शुरू करती है और बगीचे में घूमती रहती है। साथ ही साथ ये जो गलगोटा का पेड़ आप देख रहे हो, ये गलगोटा भी आपके खेत में 20, 25, 50, 100, 200 पेड़ सादा घर जो भी गलगोटा है वो गलगोटा लगाते रहिए, जिससे क्या होता है कि इसका जो इसेंस होता है, फ्लेवर होता है, इसका स्मेल अगल बगल के बहुत अच्छे लेवल पे एरिया में घूमता है और इसके अट्रैक्ट से पूरी जो मधुमक्खियां है वो आप मधुमक्खी के साथ भी बाकी वाले जो पतंग वाले जो कीड़े हैं वो भी आपके खेत में आते हैं और वो भी pollination के काम में हिस्सा लेते हैं, सहभाग लेते हैं। ये हो गया नेचुरल सोर्स। दूसरा आप आर्टिफिशियल सोर्स क्या यूज कर सकते हो, इसमें आपको क्या करना है कि इसी के दरमियान में chelated zinc, chelate boron 200 gram chelated zinc, 300 gram boron, उसके साथ तेरह जीरो पिस्तालीस पाँच के जी और कैल्शियम नाइट्रेट तीन के जी, उसके साथ प्रोमीन एक लीटर और फ्लावरिंग बूम हो, ओपन हो, इसीलिए आपको डालना है इसमें टच 500 ग्राम। ये आपको ड्रिप से छोड़ना है। इससे इस इसको छोड़ते ही सारे फ्लावर ओपन हो जाएँगे। जैसे ओपन होते हैं ऊपर से स्प्रे में आप कोई भी एक फंजीसाइड ले सकते हैं, लेकिन पेस्टिसाइड को इस दरमियान में थोड़ा सा सॉफ्ट पेस्टिसाइड को यूज करें, जैसे इमिडा है, एक्टारा है, पेगासिस है, नीम ऑयल है। नीम ऑयल को थोड़ा सा हल्का सा यूज करिए, आधा एमएल से ज्यादा मत यूज करिए। और इस दरमियान में जैसे आपको लगता है कि फ्लावर ड्रॉप हो रहे हैं, इस दरमियान में पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड को ज्यादा यूज मत कीजिए, वरना क्या होता है कि आने वाले जो जो पतंग और मधुमक्खी है वो भी आते नहीं और वो रिपेलेंट होते हैं, यानी निकल जाते हैं खेत से, और आपको ये pollination की समस्या बहुत ज्यादा तादाद में आपको दिखती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, स्प्रे में आपको लेना है एक्टारा 100 लीटर पानी में, तकरीबन तकरीबन आप अगर देखोगे तो 100 लीटर पानी में 30 ग्राम एक्ट्रा लीजिए। इसमें आप डालीजिए गोड़ यानी गुड़ जैगरी, 100 लीटर पानी में 2 के जी गुड़ डालिए। इसमें क्या होगा कि सभी जगह के इसेंस फ्लेवर आने के लिए आपको डालना क्या है कि इसमें जो क्या बोलते हैं मधुमक्खी का जो अट्रैक्शन है, इसके लिए हमने गोट डाला। साथ ही साथ उसको पोलिनेट हार्मोन सपोर्ट भी देना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, ज़ीरो बावन चौतीस, ज़ीरो बावन चौतीस एक्टारा, उसके साथ साथ गौड़, इसके साथ साथ बोरॉन बोरॉन लेना है एक ग्राम पर लीटर से, ज़ीरो बावन चौतीस पाँच ग्राम पर लीटर से, एक उसके साथ एक्टारा लेना है सौ लीटर पानी में तीस ग्राम यानी पॉइंट थ्री ग्राम से। साथ ही साथ आपको आइडॉल लेना है डेढ़ एम एल पर लीटर और इसमें डालना है आइडॉल के साथ ही साथ आपको डालना है अमोनियम मोलिब्डेट आधा ग्राम पर लीटर और चिलेटेड जिंक आधा ग्राम पर लीटर। और इसको आपको एक से दो बार स्प्रे करना है, जिससे क्या हो, जो खुले हुए सारे फ्लावर है इसमें pollination की गतिविधि को बहुत आज ऊपर लेवल पे बढ़ाया जाएगा, जिससे आपको pollination की जो समस्या है वो बहुत माइन्यूट होगी और कम भी हो जाएगी। धन्यवाद।